Hello students, welcome to Global Online. So NTA UGC NET June 2024 examination में लगभग सिर्फ 15 डेज का टाइम अभी बाकी है। एंड ऐसे में स्टूडेंट्स अगर अभी भी आप लोगों के Paper 1 की अच्छे से तैयारी नहीं हुई है, आप लोग कॉन्फिडेंट नहीं हो अपने Paper 1 में, तो आप लोगों के लिए एक बेस्ट तरीका मैं बताने वाली हूँ जिससे आप लोग अगले 15 दिनों में Paper 1 को बहुत अच्छे से रिवाइज भी कर सकते हो एंड आप लोगों का पूरा syllabus भी आसानी से कवर हो जाएगा। तो स्ट्रिक्टली अगर 15 डेज आप लोग मेरे बताए हुए तरीके को फॉलो करोगे तो बहुत हेल्प आप सभी को एग्जाम क्वालिफाई करने में हो सकती है। सो, इसी के साथ फिर डिस्कशन को शुरू करते हैं। सो, देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि Paper 1 में जितने भी यूनिट्स हैं इसमें आप लोग देखिए कि आपको सबसे आसान यूनिट कौन सा लग रहा है। काफी बच्चे ऐसे होंगे जिनके Paper 1 के कुछ यूनिट्स मिस हो चुके हैं, जिन्होंने अभी तक ये यूनिट्स को टच भी नहीं किया। तो मेरा यही सजेशन है कि रिविजन के लिए एटलीस्ट एक बार आप लोग सबसे पहले उन यूनिट्स के PYQs और एक्सपेक्टेड MCQs को रिवाइज करो जो यूनिट्स आप लोगों ने बार-बार पढ़ ली हैं। जैसे कि टीचिंग एप्टीट्यूड से मैक्सिमम बच्चे शुरू करते हैं, तो टीचिंग एप्टीट्यूड की थियोरी कॉन्सेप्ट्स अगर आपने पढ़े हैं तो इस यूनिट के आप लोग PYQs और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को एक बार रिवाइज करो। उसके बाद धीरे-धीरे पहले उन यूनिट्स को कवर करते चलो जो आप लोग ऑलरेडी अच्छे से पढ़ चुके हैं। साथ ही आप लोग ये टारगेट रख के चलो कि 10 जून तक आप लोगों ने ये वाला काम पूरे अच्छे से कर लेना है। 10 जून के बाद आप लोग उन यूनिट्स को उठाइए जो यूनिट्स आपने अभी तक बिल्कुल भी नहीं पढ़ी है। तो आप अब यहाँ पर बोलोगे कि मैम ऐसे क्वेश्चंस हमें कहाँ से मिलेंगे जो कि यूनिट वाइज प्रिपरेशन में हमें मदद करेंगे। तो आप सभी के लिए 15 डेज रिवीजन सीरीज में मैं यूनिट वाइज MCQs लेकर आई हूँ, जिसमें आपको 2023 तक के सभी शिफ्ट्स के examination के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चंस हैं, आंसर्स के साथ आपको मिलेंगे। लगभग 5000 प्लस अपडेटेड क्वेश्चंस हैं, तो आप लोगों ने ये 5000 नंबर से डरना नहीं है कि इतने क्वेश्चंस हम कैसे पढ़ेंगे। लगभग हर यूनिट में आपको 500 क्वेश्चंस मिलेंगे, लेकिन लगभग सिर्फ 100 क्वेश्चंस या 150 क्वेश्चंस तक पहुंचोगे तो ही आप लोगों को क्लियर चीजें हो जाएंगी कि वही क्वेश्चंस वही चीजें बार-बार एग्जाम में घुमाकर पूछी जा रही हैं। जो क्वेश्चन शुरू के 100 या 150 होंगे उन्हीं को घुमा करके पूछा गया होगा और ये सारे क्वेश्चंस 2023 examination तक के सभी शिफ्ट्स को मैंने यूनिट वाइज अरेंज किया है। आप चाहो तो इसके साथ आपको शॉर्ट नोट्स भी मिल जाएंगे जिसमें आप लोगों के बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। साथ ही मोस्ट रिपीटेड PYQs को भी इंक्लूड किया गया है। तो स्टूडेंट्स अगर अभी भी कोई यूनिट मिस हो चुकी है उसके कॉन्सेप्ट्स पर बिल्कुल मत जाइए, उस यूनिट के सिर्फ और सिर्फ PYQs को आप सभी को प्रैक्टिस करना है ताकि आप सब आसानी से अच्छा स्कोर कर सकें। सो, आप लोगों के लिए फीस हम बहुत कम कर रहे हैं, that is 699। फिर भी आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के जरिए आप हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके इसकी पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं।
इसके अलावा फ्री मॉक टेस्ट भी आपके लिए मैं लेकर आई हूँ जो आपको Global Online app पे मिलेंगे। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखना है कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाते हो आपके सामने दो कोर्सेज हैं, आप किसी भी कोर्स के मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हो, इंग्लिश हिंदी बायलिंगुअल। इसके नीचे भी कुछ फ्री मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए मैं लेकर आई हूँ, उनको जरूर अटेम्प्ट कर लेना। अपडेटेड क्वेश्चंस हैं, दिसंबर एग्जामिनेशन के पैटर्न और लेवल के हिसाब से वो क्वेश्चंस मैं लेकर आई हूँ। तो आप सब स्टूडेंट्स की बेस्ट रिविजन के लिए हम भी पूरे एफर्ट्स कर रहे हैं, तो आप इन चीजों को स्ट्रिक्टली 15 डेज में फॉलो कीजिए। ओके, एंड uh, इसके साथ ही स्टूडेंट्स आप लोगों को एक और अपडेट देना चाहती हूँ कि आप सभी स्टूडेंट्स अगर कोई भी डाउट्स लेकर आते हैं Paper 1 के, डायरेक्ट हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप मैंने बनाया है। इस ग्रुप में Paper 1 के जो भी करंट अफेयर्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, वो सब तो हम डिस्कस करेंगे ही, साथ ही आप लोगों के लिए डिस्कशन के लिए ये बिल्कुल ओपन ग्रुप है। आप लोगों के कोई भी क्वेश्चन है जिसका आंसर नहीं मिल रहा, उसको यहाँ पर आप लोग आपस में भी डिस्कस कर सकते हो। सबके लिए ये ग्रुप बिल्कुल ओपन है। ओके, तो आप सबके लिए इतनी हेल्प हम कर रहे हैं, बस आपको 15 डेज इन चीजों को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। सो इसी के साथ फिर डिस्कशन को एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.